तो कैसे हो मेरे ठरक के दीवानों? तो आगे हम फिर से एक बार लेके एक video मज़ेदार। तो यारो, आज का video जिस मूवी पर है उसका नाम है a teacher. इस मूवी में एक Student अपनी ही मैडम को तारों का शहर दिखाता है।
तारों के शहर बोल के तुम उसको ओयो ले गए।
कोई बात नहीं, हम तो चूतिए हैं।
तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का video बिना किसी पेलम पाली के। तो दोस्तों मूवी की शुरुआत होती है हमारी प्यारी मैडम डायना से। डायना अपनी गाड़ी से स्कूल जा रही होती है और फिर वह स्कूल पहुंचकर बच्चों को पढ़ाने लगती है। थोड़ी देर बाद वह बच्चों से सवाल करने लगती है जिसमें कोई भी बच्चा उसके सवालों का आंसर नहीं दे पाता। तो वह बच्चों से कहती है कि क्या तुमने कल रात पढ़ाई की? तो दोस्तों ऐसी हॉट मैडम हो तो वह बच्चा रात को पढ़ाई तो नहीं करेगा।
हम्म, राजा जी।
तो दोस्तों अगले सीन में हम देखते हैं कि मैडम डायना अपनी फ्रेंड सोफी के साथ ड्रिंक कर रही होती है। तभी उस लड़के का मैसेज आता है जो हमारी कहानी का दूसरा मेन कैरेक्टर है, यानी कि एरिक का। तो दोस्तों एरिक वही लड़का है जो मैडम को तारों का शहर दिखाना चाहता है। बैक टू स्टोरी, ये मैसेज डायना की फ्रेंड सोफी भी देख लेती है और वह पूछती है कि क्या ये मैसेज एरिक का है। तभी हमारी प्यारी मैडम शर्मा जाती है। अगले ही सीन में हम मैडम को गाड़ी में बैठे देखते हैं और फिर थोड़ी देर बाद वह हरामी लौंडा यानी कि एरिक भी वहाँ पर आ जाता है जो मैडम को अपने हेलीकॉप्टर पर बिठाकर तारों के शहर ले जाता है। और यहाँ हम व्यूअर्स समझ जाते हैं कि अब ये मैडम को तब तक नहीं छोड़ेगा जब तक कि हेलीकॉप्टर का तेल ख़त्म ना हो जाए। और दोस्तों अपनी यह संभोग क्रिया करने के बाद मैडम बताती है कि वह अपनी माँ से झूठ बोलकर बाहर निकली थी और उसने अपनी माँ को कहा था कि मैं बाहर आइसक्रीम खाने जा रही हूँ। और दोस्तों यहाँ हम समझ जाते हैं कि मैडम कौन सी आइसक्रीम की बात कर रही है। थोड़ी देर बातें करने के बाद मैडम एरिक को किस करती है और वहाँ से अपने घर चली जाती है। अगले ही सीन में हम देखते हैं मैडम स्कूल जा रही होती है और वह वहाँ बच्चों को पढ़ाने लगती है, जिसमें वह हरामी लौंडा यानी कि एरिक भी होता है। सब बच्चों के जाने के बाद एरिक मैडम के पास में आता है और मैडम को किस करने लगता है, पर क्लास में होने की वजह से उसका हेलीकॉप्टर रनवे पर ही खड़ा रहता है। फिर मैडम घर चली जाती है और मैडम रात को एरिक से वापस मिलती है और जहां एरिक अपने हेलीकॉप्टर को टेक ऑफ करता है। और अगले ही सीन में हम देखते हैं कि सुबह का समय है और मैडम डायना अपनी फ्रेंड सोफी के साथ बातें कर रही है। दरअसल सोफी और मैडम डायना एक ही रूम में रहती है और तभी एरिक का मैसेज आता है और वह मैडम से न्यूड फोटोज़ मांगता है और मैडम डायना एरिक से बहुत प्यार करती है, इसलिए वह बाथरूम में जाती है और अपने कपड़े उतारती है और कुछ फ़ोटोज़ खींचती है और वह एरिक को भेज देती है। और यहाँ एरिक के साथ साथ हम व्यूअर्स को भी ये फ़ोटोज़ को देखने का सौभाग्य प्राप्त होता है। और मैडम फिर कपड़े पहनकर बाहर आती है, जहाँ वह थोड़ी देर सोफी से बात करती है और फिर वह दोनों पार्टी में चले जाते हैं, जहाँ सोफी मैडम को अपने फ्रेंड से मिलाती है, लेकिन मैडम पार्टी से बोर हो जाती है और सोफी से रूम की चाबी लेकर घर चली जाती है। और अगली सुबह हम देखते हैं कि मैडम अपनी कलीग से बातें कर रही होती है और कलीग्स मैडम को कुछ फ़ोटोज़ दिखाती है, जिसमें एक लड़की की फ़ोटो होती है और वह लड़की एकदम न्यूड होती है। तभी कलीग्स बताती है कि ये एक लड़की है जो उसी स्कूल में पढ़ती है और इसकी फ़ोटोज़ वायरल हो गई है। ये सब देखकर मैडम बहुत डर जाती है और उन्हें लगने लगता है कि कहीं वो फ़ोटोज़ भी वायरल ना हो जाए जो उन्होंने एरिक को भेजी थी। और फिर वह एरिक के पास जाकर उन सारी फ़ोटोज़ को डिलीट करवाती है और वहाँ से चली जाती है।
और कुछ दिनों बाद एरिक का मैडम को मैसेज आता है, जिसमें वह कहता है कि आज रात उसके घर पर कोई नहीं है और वह आज रात मैडम की नाव में अपना चप्पू चलाना चाहता है। और मैडम भी अपनी नाव में चप्पू चलवाने के लिए तैयार हो जाती है। तो वह एरिक के घर आ जाती है, जहाँ पर वह दोनों दबा कर संभोग करते हैं। और थोड़ी देर बातें करने के बाद एरिक मैडम को बताता है कि स्कूल में एक प्ले है जिसमें उसे एक लड़के के साथ डांस करना होगा। मैडम इस बात से जेलस फील करती है क्योंकि वह एरिक से बहुत प्यार करती है। मैडम एरिक से कुछ नहीं कहती और वहीं पर सो जाती है। और सुबह उठकर वह दोनों फिर से अपनी हवस मिटाने के लिए संभोग करने ही वाले होते हैं कि तभी एरिक का पड़ोसी आ जाता है और वह एरिक को आवाज़ लगाता है, जिसमें वह दोनों डर जाते हैं और मैडम छिप जाती है। वह पड़ोसी एरिक से कुछ देर बातें करता है और फिर चला जाता है। मैडम इस हादसे से बहुत डर जाती है और अपने घर चली जाती है। उसे लगता है कि कहीं उस आदमी ने उन्हें देख तो नहीं लिया। ये सब सोचकर उसे लगता है कि वह गलत तो नहीं कर रही है और मैडम को बहुत बुरा लगने लगता है और वह एरिक से ब्रेकअप करती है और वहाँ से चली जाती है। और एरिक मन ही मन में सोचने लगता है और कहता है कि जितने दिन तुझे मज़े लेने थे उतने लिए लूट, अब कह रही है। कुछ दिनों बाद हम देखते हैं कि एरिक स्कूल में प्ले की प्रैक्टिस कर रहा होता है, जिसमें वह किसी लड़के के साथ डांस कर रहा होता है। ये सब देखकर मैडम को जलन होने लगती है और मैडम एरिक को क्लासरूम में बुलाती है और कहती है कि मैं तुम्हें बहुत मिस कर रही हूँ और एरिक से माफ़ी मांगती है। और यहाँ हम व्यूअर्स समझ जाते हैं कि मैडम को फिर से आइसक्रीम खाने की तलब उठ रही है और रात को एरिक मैडम को आइसक्रीम खिलाने आता है और वह दोनों तृप्त हो जाते हैं। और आइसक्रीम खाने के बाद मैडम को फिर से लगने लगता है कि वह गलत कर रही है। ये तो वैसा ही हो गया जैसे हर व्यक्ति हस्त मैथुन करने के बाद उसे लगता है कि यार मैं कितना गंदा आदमी हूँ यार, अगली बार नहीं करूँगा।
झूठ बोल रहा है।
मैडम ये सब एरिक को बताती है, जिससे एरिक को बहुत गुस्सा आता है और वह वहाँ से जाने लगता है। और तभी मैडम की फ्रेंड सोफी आ जाती है और वह एरिक को देख लेती है, मगर एरिक रुकता नहीं है और वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर बाद मैडम भी एरिक के पीछे जाती है, मगर एरिक अपने घर जा चुका था। फिर मैडम एरिक को कॉल करती है, मगर एरिक उसकी कॉल का जवाब नहीं देता है। और फिर मैडम एरिक के घर जाती है, मगर एरिक के फादर घर में थे, इस कारण वह विंडो में जाती है और एरिक को बुलाती है और एरिक बाहर आ जाता है। दरअसल मैडम को ये डर भी लग रहा था कि कहीं एरिक सबको उनके रिलेशन के बारे में बता ना दे। और एरिक के बाहर आने के बाद वह दोनों बातें करते हैं, लेकिन एरिक उनसे ज़्यादा बात नहीं करता है। और तभी एरिक के फादर भी आ जाते हैं और मैडम को वहाँ से भागना पड़ता है। इन सबसे मैडम घबरा जाती है और उन्हें डर लगने लगता है कि कहीं एरिक के फादर ने उन्हें देख तो नहीं लिया। और अब वह वापस घर जाने लगती है, लेकिन तभी उसे याद आता है कि सोफी ने उन्हें देख लिया था और अब सोफी उनसे हज़ार सवाल पूछेगी। इन सब डर से वह एक होटल रूम में जाती है और वहाँ सो जाती है। फिर थोड़ी देर बाद स्कूल की तरफ से मैसेज आता है और उस मैसेज में लिखा था कि एरिक के फादर आपसे बात करना चाहते हैं। ये मैसेज देखकर मैडम को लगने लगता है कि एरिक ने अपने फादर और स्कूल वालों को उनके रिलेशन के बारे में बता दिया है। ये सब सोचकर वह रोने लगती है और हमारी ये कहानी यहीं पर एंड हो जाती है। तो दोस्तों, आपको ये video कैसा लगा? अगर आपको video पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपको अगले video में ऐसे ही किसी कहानी के साथ।